नमस्कार, जोहार, स्वागत है आप सभी का sankalpsesiddhi कार्यक्रम में। दोस्तों, इस कार्यक्रम के माध्यम से हम आपकी मुलाकात ऐसी पर्सनालिटी से करवाते हैं जिन्होंने अपने जीवन में एक संकल्प लिया था। उस संकल्प को पूरा करने के लिए उनके अंदर एक जुनून आया और उन्होंने उस कार्य को सिद्ध किया। आज इसी क्रम में हमने अपने स्टूडियो में आमंत्रित किया है urbancare के को फाउंडर श्री बालकृष्ण जी को। तो बालकृष्ण जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे कार्यक्रम में।
Thank you, thank you very much.
Balkrishna ji, पहले तो आप हमें ये बताइए कि आपका ये जो urbancare startup है ये क्या है और, अ, क्या इसका कंसेप्ट है urbancare का, कैसे काम करता है?
urbancare, हाँ, urbancare हम लोगों ने स्टार्ट किया 2015 में, पटना में फाउंड किया, वो फाउंडेशन था इसका कंपनी का। और बेसिकली हम लोग household services like plumber, electrician, carpenters का एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म था स्टार्टिंग में। जैसे हम लोग सर्विसेज देते गए, maximum services Ranchi and Patna में लोग कस्टमर हमारे हमारे हैं। और बेसिकली जो हमारे कस्टमर्स होते हैं ना, वो हमारे ऑनलाइन प्लेटफॉर्म ज़्यादा एक्टिवेट हैं और एक्टिव हैं और लोग मतलब प्रमोशन ज़्यादा होते हैं। तो हमारे कस्टमर्स जो होते हैं ना, ज़्यादातर Delhi, Bangalore, Mumbai, even America, Australia, Canada और न्यूजीलैंड से ज़्यादातर होते हैं, जो यहाँ के होम ओनर्स होते हैं basically they they look at quality service providers, एक रिलायबल कंपनी हो जो साथ में उनके साथ काम कर सके, जो वर्ड्स के साथ मैच हो, डॉक्यूमेंटेशन सही उन लोग का हो, तो हम, हम they approach us for the work. तो बेसिकली जैसे से इम्प्रूव टाइम होता गया 16 17, उस समय हम लोग का इंटीरियर्स रिनोवेशन का रिक्वायरमेंट इसलिए आया, कुछ क्लाइंट्स हमारे से यूएस में है, तो वहाँ उनका घर है पटना, पटना में घर हुआ या रांची में है, तो वो कुछ मतलब उनका सर्टेन कुछ प्लान है कि हमको घर को रिनोवेट करवाना, but they can't rely on the local service providers.
हम्म, हम्म।
तो हम लोगों को अप्रोच किए उस चीज़ के लिए कि आप अच्छे सर्विस दे रहे हो, आप just try to do this these things, हाँ ये आप अच्छे कर सकते हो, आप जस्ट do it.
मतलब किस तरह की सर्विसेज आप उनको प्रोवाइड करते हैं?
Home interior renovation, paintings जो वर्क होते हैं ना, आपको जो, जो, जो घर का डिजाइन करवा के एंड टू एंड एग्जीक्यूट करना चीज़ों, quality in this budget also, they need budget one also. If, if they go for other interior designer, they will like have a exorbitant prices, 2 to 3 times they're charging. Mm-hmm. But we are very budget oriented, uh, things we are doing, because we are startup, we know the pain of the clients, uh, how to retain the client, good clients in the quality, uh, with the quality, uh, services.
कुछ खासियत भी है जो आप अपने इंटीरियर डिजाइनिंग के कंसेप्ट में फॉलो करते हैं, क्योंकि इंटीरियर डिजाइनिंग तो बहुत लोग कर रहे हैं, तो आपके startup की क्या यूनिकनेस है?
हाँ, बहुत लोग करते हैं इसमें, मानता हूँ ये इसमें क्वालिटी हम लोग ये है कि, अ, डिजाइन्स जो भी होते हैं हमारे पास, हम लोग रिसर्च करके मटेरियल्स पर रिसर्च करते हैं, जो मटेरियल्स एक बजट में कंफर्टेबल ड्यूरेबल हो, वो हम लोग, अ, क्लाइंट्स को प्रोवाइड करते हैं, बजट में होते हैं। सेम आपका जो, अ, जो भी प्रोडक्ट्स होते हैं ना मार्केट में, अगर हम लोग, अ, ट्वेल्व हंड्रेड दे रहे हैं तो मार्केट में शायद ट्वेंटी फोर हंड्रेड में देंगे वो लोग, but we are providing the budget.
Because बहुत लोग क्या होता है ना, in vain they are just, क्या बोलते हैं आपको, मतलब पैसे लोग वो लोग वेस्ट करवा देते हैं।
हम्म, हम्म।
डिजाइनिंग के नाम पे लगता है लोग they have money, enough money, just they can spend, but we are just providing budget and quality services for that.
अगर हम बात करें आपके startup की, तो इनिशियली आपकी पढ़ाई ख़त्म हुई, आपने कुछ जॉब करा, तो क्या ऐसा ख्याल आया, कहाँ से ये प्रेरणा स्रोत आई कि आपने जॉब छोड़कर और आपने डिसाइड करा कि अब मुझे startup करना है?
हम्म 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 हाँ, बेसिकली मेरे बचपन से मेरे पापा स्टॉक में इन्वेस्टमेंट, स्टॉक मार्केट में इन्वेस्टमेंट करते थे उन्होंने, और उसमें क्या हुआ कि फाइनेंशियल्स जितने भी कंपनीज फाइनेंशियल्स निकल के आते हैं, आपका रिपोर्ट्स आते हैं, कंपनी बिजनेसेस कैसे गेन करती है दुनिया में, कैसे क्लाइंट्स कहाँ से आते हैं, फाइनेंशियल ट्रांजेक्शन्स कैसे होते हैं, सारा कुछ।
ओके। हम्म हम्म हम्म।
उससे मुझे बचपन से इंटरेस्ट था, कुछ बिजनेसेस का सेंस होने लगा था। When I was investor being after ten only, tenth class stock market में इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर दिया था, एनालिसिस करना सारा कुछ। तो उससे मुझे फाइनेंशियल एनालिसिस करना, सारे टीस बड़े बड़े कंपनीज जितने होते हैं लिस्टेड कंपनीज हो गए, तो समझ में आता था कि बिजनेसेस कहाँ से आ रहे हैं, फाइनेंशियल्स का डेटा सारा कुछ। तो एक था कि माइंड में कि हाँ, even though that stock market जो पार्ट था मेरा, सपोर्ट किया बैकबोन की तरह। After completing my engineering in 2011, I, I worked for two, uh, two years in Hyderabad. At the time, I just feel that okay, I can do my own business because I have a like uh, I'm getting some money from other part, other other sources like uh, stock market somewhere else. So, hmm,
देखा जाए तो आपका startup का प्रेरणा स्रोत आप प्रेरणा स्रोत आपके पिताश्री रहे।
hmm.
तो अगर अब आपके बैकग्राउंड की बात की जाए तो इंजीनियरिंग छोड़कर startup में शुरू करना, कहाँ से ये डाइवर्शन आया?
Engineering, uh, engineering. Basically I am software engineer, so मुझे सॉफ्टवेयर का नॉलेज अच्छा होने के कारण मैंने उसी फील्ड में I, uh, मैंने बताया कि मैं स्टार्टिंग ऑनलाइन प्लेटफॉर्म था लाइक, तो सॉफ्टवेयर के थ्रू में सारा एक होता है ना चैनलाइज, जिससे बड़े बड़े आज startup देखिएगा, जोमेटो, स्विगी, जो भी बड़ी कंपनीज है, ओला हो गई, they are basically software company, they have a platform to maintain a quality vendors, they provide quality services to peoples.
हम्म हम्म जी बिल्कुल।
This kind of thing we have thought at the same time. So software engineers required there, so manage thing.
okay. अच्छा, तो आप एक इंजीनियर थे, सॉफ्टवेयर इंजीनियर थे और उसी को बैकग्राउंड बनाकर आपने एक बेहतर startup खड़ा करने का सोच लाया।
हाँ हाँ, बिल्कुल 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 बिल्कुल।
बात करें अगर urbancare के नाम के बारे में, urbancare जो नाम है काफ़ी यूनिक है, क्या यूनिकनेस है इस नाम की और किस तरह से आपका कंसेप्ट आया urbancare के नाम को रखने के लिए अपने startup को लेकर?
हम्म अपने स्टार्ट urbancare का नाम का कॉन्सेप्ट ये था कि basically we want to work like urban cities of India, like tier two cities cities of India, like we are working like Indore, Guwahati, Patna and uh, Ranchi. Okay, next like uh, all the major cities, tier two cities of India, we want to work.
hmm
It's like urban urban area only. Basically, those people don't have a time.
hmm
They have like they are busy professional life, in professional life.
hmm Hmm hmm
So we want to cater them, urban area only. So we want to care the home and household work, household services.
Hmm
That part we are like urbancare.
Okay okay, तो बेसिकली आप कहना चाहते हैं कि इंटीरियर डिज़ाइनिंग के लिए जो अर्बन एरियाज़ के लोग हैं वो ज़्यादा डिज़ायरेबल होते हैं और उनके पास टाइम भी नहीं होता कि वो लोकल वेंडर्स पे डिपेंड हो सके।
These are, they don't have a time like, uh, हाँ, time नहीं होता है. They want reliable company to work with them. Yes.
Okay okay, तो urbancare आपका नाम का कंसेप्ट वहाँ से आया रिगार्डिंग द अर्बन पीपल।
बिल्कुल. Yeah.
अब इसी से अगर हम बात करें आपके क्लाइंट्स के फोकस की, तो अभी तो आपने बताया कि अर्बन जो लोग हैं बेसिकली वो उनका एक मेजर रिक्वायरमेंट होता है, लेकिन हम्म।
Hmm.
उसके अलावा आपका क्लाइंट्स ग्रुप और कहाँ कहाँ है, मतलब कौन कौन से फोकस ग्रुप्स है सोसाइटी के जिन पे आपका आ, मतलब एज एन ऑडियंस या एज अ क्लाइंट आप जिनको कीटर करते हैं?
Uh, basically, we have, we have targeted a customer like their professional service, professional work, work मतलब जो काम कर रहे हैं, जो बहुत बिजी है अपनी लाइफ में, प्रोफेशनल सर्विसेज में, they don't have time, enough time to like look out the things. They, uh, तुमको एक रिलायबल कंपनी चाहिए काम करने के लिए. We have the like that, that kind of client.
मतलब आ, किस किस क्या कॉर्पोरेट्स के लिए भी करते हैं, बिजनेस हाउसेस के लिए भी करते हैं, या फिर
They corporates के लिए, कॉर्पोरेट्स के लिए, बिजनेस हाउसेस के लिए, होम ओनर्स सबके लिए, हमारे सारे सबको सर्विस।
ऑफ अर्बन एरियाज, जितने भी अर्बन एरियाज के आपके क्लाइंट्स हैं सभी को केटर करते हैं।
और हाँ, urban area, right, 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 राइट, सभी के लिए।
अच्छा, ये चीज़ शुरू कैसे हुई, कैसे मतलब शुरुआत हुई इसकी आपके केटर करने की, और किस ग्रुप के साथ शुरुआत हुई?
शुरुआत इसे दो हज़ार पंद्रह में सर, किस ग्रुप के साथ?
हाँ, मतलब किस पर्टिकुलर सोसाइटी के ग्रुप को आपने शुरुआत में केटर करना शुरू किया, कैसे इस startup की आपने शुरुआत करी इनिशियली?
हाँ, इस startup की शुरुआत मतलब ग्रुप वही मैंने बोला, जिस जिनका घर है, मतलब जिस दो बिहार झारखंड में जो बाहर रह रहे हैं, they need a quality services for started with like small service plumber, electricians.
हम्म हम्म
एक स्टोरी हमारे पास ये है कि मतलब पटना में बोरिंग रोड में क्लाइंट हमारे हैं, तो उनको इलेक्ट्रिशियन सर्विसेज रिक्वायर्ड था, बहुत माइनर सर्विसेज रिक्वायर्ड था उनके पास, और रहते थे चंडीगढ़ में।
हम्म
तो उन्होंने क्या किया, हमने कॉल किए, the on call on booking services मतलब इमीडिएट मैंने प्रोवाइड किया। एट अ टाइम दैट उनके पेरेंट्स यहाँ थे, बहुत एजेड थे, मतलब एट सेवेंटी फाइव अराउंड।
हम्म हम्म
तो उन्होंने बोला कि uh, वो बहुत एजेड हैं, उनको सर्विसेज हम लोकल uh, से नहीं देना चाहते, we want to care them कि कोई पर्टिकुलर पर्सन कंपनी हो जो ऑर्गेनाइज्ड हो, they can care my home also.
हम्म हम्म
तो उनका पूरा घर I think G plus two building था, पूरा इंटीरियर रिनोवेशन काम पूरा होना था।
हम्म हम्म हम्म
तो they rely on us, no you are the you urbancare is best company to do the work.
हम्म हम्म हम्म
तो वहाँ 2017 से कम, काम जर्नी स्टार्ट हुई इंटीरियर्स में आने का, हाउस होल्ड के बाद इंटीरियर्स में एंटर करने का।
मतलब बेसिकली आपकी शुरुआत हाउस होल्ड से हुई और जो अर्बन लोग हैं उन्होंने इंटीरियर्स के लिए आपको चॉइस करना पसंद किया, तो वहाँ से आपकी शुरुआत हुई।
हाँ, बिल्कुल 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 बिल्कुल।
बात करें अगर इन्वेस्टमेंट की या रेवेन्यू की, तो रेवेन्यू कैसे जनरेट हो पाता है आपकी कंपनी में? मतलब uh, क्या मॉड्यूल है रेवेन्यू जनरेशन का?
रेवेन्यू जनरेशन का मॉड्यूल्स Basically we work like uh, from customer advance payment only we are doing the work so that uh, revenue is like uh, one single uh, customer can pay us 5 to 6 lakh average.
hmm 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 Hmm
It's like budget work we are doing. So this uh, revenues from that like on annually 1.5 to uh, 2 crores revenues crossing.
फिलहाल में आपके साथ कितने लोग जुड़े हुए हैं startup को लेकर, डायरेक्टली या इनडायरेक्टली, जिनको आप एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड कर रहे हैं?
On directly, uh, directly about 25 people attached with us, 25 like interior designers, civil engineers, and 25 peoples, 25 people, sorry, 25 peoples were there.
25 लाख लोग, 25 people, okay okay.
तो उसमें 25 peoples में और बाकी 6000 जो हमारे ऑफ रोल पीपल्स हैं वो लोग हमारे साथ अटैच हैं। In Guwahati it's all the cities.
आप अगर हिंदी में बात करेंगे तो हमारे दर्शकों के लिए थोड़ा सुलभ होगा।
अच्छा हाँ नहीं, हाँ, छः हज़ार हमारे वर्कर्स, ऑफ रोल वर्कर्स हमारे साथ अटैच है काम करने के लिए, बाकी 25 लोग जो है हमारे साथ ऑन रोल है काम कर रहे हैं।
हाँ हाँ,
मतलब <laughs>
मतलब डायरेक्टली 25 लोग इन्वॉल्व हैं और इनडायरेक्टली 6000 लोग इन्वॉल्व हैं आपके पास पैन इंडिया लेवल पे।
सिक्स थाउजेंड, सिक्स, छः हज़ार लोग, हाँ छः हज़ार लोग, हाँ। Pan, no, only 4 cities now, Indore, Ranchi, Guwahati, Patna.
okay Okay, तो अगर हम बात करें रेवेन्यू शेयरिंग मॉड्यूल की, तो जो लोग आपसे डायरेक्टली या इनडायरेक्टली इन्वॉल्व हैं आपके साथ, आपके startup में, उनके साथ रेवेन्यू शेयर कैसे हो पाता है?
हम्म,
क्या रेवेन्यू शेयरिंग का मॉड्यूल है जो आपने रखा है अपने startup में उन लोगों के लिए जो आपसे डायरेक्टली या इनडायरेक्टली जुड़े हैं?
हाँ हाँ, on work, on work contract, work contract पर बेसिस में लोग रेवेन्यू शेयर करते सबके साथ।
हम्म।
वर्क कॉन्ट्रैक्ट लेवल परसेंटेज अपना अप डिपेंड्स करता है किस परसेंटेज में हम काम कर रहे हैं, but on work contract we are sharing the profit to them.
और किस किस ग्रुप के लोग जुड़े हुए हैं आपके साथ startup में, डायरेक्टली या इनडायरेक्टली, जो आपको हेल्प कर पाते हैं?
Major IT peoples involved in like MBAs from I, I also done executive MBA, MBA from IIM Indore last two, last year only.
hmm. नहीं नहीं, इंटीरियर डिजाइनिंग में ऐसे क्या-क्या सेक्शंस हैं जिसके लिए आप लोगों को एम्प्लॉय करते हैं?
Carpentry, electrical, painting works और जो स्मॉल उसका ब्लू कॉलर जॉब जो होते हैं वो लोग उनके साथ पार्टनरशिप किए उन साथ काम के लिए सारे कुछ का।
हम्म हम्म। क्वालिटी कैसे इंश्योर करते हैं? बहुत सारे लोग होते होंगे।
Designs, we have designers, expert designers also. We have designers, we they basically ready all those 3D look and the elevations, uh, detailings, they are just making them ready. Uh, we have expert manager also, managers, वो साइट पे एग्जैक्टली रिप्लिकेट करने का एक्सपर्टीज उसको हासिल किया हुआ है, तो रिप्लिकेट कर देते हैं, तो वो हमारी क्वालिटी में कोई इशूज नहीं होता हमारे साथ।
ओके। बहुत सारे ऐसे आपके कस्टमर्स रहते होंगे जिसको एक पर्टिकुलर वे में सेटिस्फैक्शन चाहिए होता होगा, कुछ उनको अपना कस्टमाइजेशन चाहिए होता होगा, तो उसको आप कैसे केटर कर पाते हैं?
हम्म।
क्या कई बार आपके लिए डिफिकल्ट भी होता होगा कि कस्टमर सेटिस्फाई नहीं हुआ तो वो पेमेंट नहीं कर रहा है, तो उसको आप किस तरीके से केटर कर पाते हैं?
कस्टमर सेटिस्फेक्शन हमारे लिए इजी इसलिए है ना कि हमारा हम लोग सॉफ्टवेयर के पार्ट होने के कारण design and detailing very much clear.
हम्म
काम स्टार्ट होने पहले सारा कुछ क्लियर होता है, क्या होने वाला है, क्या दिखने वाला है।
हम्म।
जस्ट लाइक हमने एक इमेज शो किया, वो सेम इमेज रिप्लिकेट होना है, तो there is no chance of conflict with customers, not confusion.
Okay. मतलब आप इंटीरियर डिज़ाइनिंग के पहले उनको एक इमेज या एक मॉडल शो कर देते हैं जो वो पसंद करते हैं, उस बेसिस पे आप उनको सर्व करते हैं।
हाँ, सारा कुछ मॉडल शो कर देते हैं एग्जैक्टली, हाँ हाँ बिल्कुल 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 बिल्कुल। तो एग्जैक्टली मैचिंग होता है तो कोई डाउट ही नहीं होता है, कोई होता नहीं कि बनने के बाद कोई डाउट नहीं रहा उसमें।
क्या कभी ऐस क्या कभी ऐसा भी होता है कि किसी पर्टिकुलर चीज़ में उन्हें नुक्स निकल जाती है कि ऐसा नहीं, मुझे ऐसा चाहिए था, ये अच्छा नहीं लग रहा, तो फिर आप चेंज करते हो?
तो at the time we can change the things, we can change the things और एज पर
Okay. अब अगर इसी से बात करें आपके startup के चैलेंजेस की, तो कोई भी startup अगर शुरू होता है तो उसका जो एंटरप्रेन्योर है वो काफ़ी चैलेंजेस को फेस करता है।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो आपने ऐसे कुछ चैलेंजेस क्या फेस करे हैं startup को स्टार्ट करने में या इनिशियली खड़ा खड़ा करने में?
चैलेंजेस था बहुत फेस किए हम लोग, हम मैं और मेरे co founder Swati ma'am like sister है, she is I have experience of 15 years working electronic engineer at L and T and A B B.
हाँ जी। Okay. hmm L N T N B क्या है?
वो दोनों में काम की, मतलब सब प्रोक्योरमेंट जॉब करके उन्होंने क्विट करके हमारे मेरे साथ ज्वाइन की, मतलब साथ में काम किया हम लोगों ने।
ओके। हम्म
तो दोनों जर्नी अच्छी रही जर्नी। बहुत सारे जगह पे इशू रहा है कि मतलब क्लाइंट्स को मतलब समझने पेमेंट्स इशू कभी हो सकते थे या मतलब कुछ मतलब कि सर्विसेज वेंडर्स हमारे साथ कॉपरेट नहीं कर रहे हैं काम को लेके, ऑन टाइम काम नहीं हो पा रहा है, कहीं कहीं हो रहा इशू आ रहा है, तो सबको चैनलाइज करने में थोड़ा टाइम लगा सीख सीखने में समझने में थोड़ा सा चीज़ों को।
हम्म हम्म
तो बहुत चैलेंजिंग था स्टार्टिंग का। Even getting getting quality customers was an issue in starting.
Quality customers as like?
As like uh, actually whenever we get uh, like leads from online or something else somewhere else, like uh, there are chances that we will get one convert 70%, uh, 30% client only.
Hmm
So other things like that, payability issues, payabilities, what are payable, good quality customers, so that we can provide quality services to them also.
hmm Hmm
That challenge, challenge was there. Funds required, funds also funds required, like our, our employees cost also required, office expenses, everything is fixed. So that, that was challenge for us.
तो आप अपने कस्टमर्स को सर्विस देते हैं, अपने कस्टमर्स को सर्विस केटर करने से पहले और कुछ भी चैलेंजेस हैं जो आप फेस करते हैं उनकी साइड से?
Hmm. Hmm.
ये तो आपकी पर्सनल चैलेंजेस हुई startup की, क्लाइंट के साइड से भी कुछ चैलेंजेस होती हैं जो आप फेस करते हैं उनकी सर्विसेज को उनको केटर करने से पहले?
Client client. Hmm. हाँ, quality and on time on demand जो वर्ड्स मैंने बोले हैं उसको उसको stick, that have to stick on that point.
तो ये चैलेंजेस हो जाते हैं।
ये चैलेंजेस हमारे साथ होते हैं। अगर वहाँ से मिसमैच हुआ तो client can be like something okay, okay ये काम शायद अच्छा ना हो पाए, ये हो पाए, तो नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ता है। जो वर्ड्स बोले हैं उस वर्ड्स पे कंटिन्यू करें तो that that give a positive impact, on time service deliver करना।
बहुत सारी सरकार के ऐसे स्कीम्स हैं इन्वेस्टमेंट के लिए startup में, बहुत सारे ऐसे योजनाएँ हैं।
हम्म।
क्या किसी ऐसी स्कीम या योजना का लाभ अभी तक आपको मिल पाया है अपने startup को इन्वेस्ट करने के लिए?
हाँ, हमको हम लोगों को फंडेड है बिहार गवर्नमेंट से, टेन लाख रुपीज़ सीड फंड मिला हम लोग का, स्टार्टिंग टू थाउजेंड सेवनटीन फंड मिल चुका है।
हम्म हम्म
नेक्स्ट हम लोग प्लान कर रहे हैं कि मशीन मैकेनाइज startup startup Bihar fund के स्कीम के अंदर में फंड मिला था।
किस स्कीम के तहत? ओके।
उसमें क्या है कि अभी हम लोग
आपका ये startup बिहार में स्टैब्लिश्ड है?
हाँ बिस्टा बिहार में स्टैब्लिश्ड, बिहार में स्टैब्लिश्ड है।
बेसिकली बिहार में स्टैब्लिश्ड है। ओके।
और नेक्स्ट हम लोग प्लान कर रहे हैं कि मशीन मैकेनाइज चीज़ों करने का। अभी था बहुत मैक्सिमम चीज़ मैनुअल चल रहा था, अब लोग मशीन सेटअप करने का प्लान कर रहे हैं, जो पूरा आपका जो इतना फर्नीचर्स होते हैं ना, कस्टमाइज फर्नीचर सारा कुछ मशीन सेटअप करने का गवर्नमेंट का भी इंसेंटिवाइज फंड प्रोग्राम यहाँ पे है, उसमें हम प्लान कर रहे हैं मशीन सेटअप करने का।
हम्म हम्म तो मशीन मैकेनाइजेशन से जो आप प्लान कर रहे हैं इंटीरियर डिज़ाइनिंग, वो कैसे पॉसिबल है, उसका कंसेप्ट कुछ हमें बताइए कि जो मैकेनाइजेशन की आप बात कर रहे हैं अपने इंटीरियर डिज़ाइनिंग में, किस तरीके से, क्या कंसेप्ट है?
हम्म हम्म। देखिए, अच्छी जनरली क्या होता है इंटीरियर डिजाइन में वुडन वर्क आपका सेवेंटी परसेंट होता है काम, लकड़ी का जो काम होता है, जो फर्नीचर वर्क सारे होता है, मैनुअल्स, मैनुअल नहीं, लकड़ी का जो काम होता है आपका सेवेंटी परसेंट काम होता है।
हम्म मैनुअल। हम्म हम्म
एक घर कोई रॉ फ्लैट ले रहा है, टेन लाख का मान लीजिए बजट काम करने का, सेवेंटी परसेंट आपका टीवी यूनिट हो गया, आपका वार्डरोब्स हो गया, मॉडल किचन हो गया आपका, शू रैक हो गया, सोफा हो गया आपका, सारे कुछ फर्नीचर्स ज़्यादा होते हैं वहाँ पे।
हम्म हम्म हम्म
तो बेसिकली क्या डिजाइन के अकॉर्डिंग हम लोग फर्नीचर रेडी करना होता है।
हम्म
अब या तो मैनुअली कारपेंटर्स लोग इन्वॉल्व रहे हैं, एक्सपर्ट कारपेंटर्स वो इन्वॉल्व रहे काम करने के लिए, और मशीन से क्या होता है ना, फिनिशिंग की क्वालिटी अच्छे होते हैं और depending on manual work is less, हम क्वालिटी काम टाइम पे डिलीवर कर सकते हैं यहाँ पे और अच्छे से।
हम्म हम्म
तो इसलिए मशीन्स का रिक्वायरमेंट हमारे, और मशीन्स का आप बोल चाहेंगे डिस्कस कर मशीन का क्या क्या यूजेज है, I mean I can discuss by that also.
हम्म बिल्कुल, प्लीज गो अहेड।
हाँ, वहाँ पे बेसिकली चार मशीन्स होते हैं, जो एक होता है कि प्लाई कटिंग मशीन्स होते हैं, जो प्लाई को कट करने का यूज जनरली काम होता है। देन आपका लैमिनेट पेस्टिंग मशीन होता है, इसको हॉट प्रेस मशीन बोलते हैं, that is very much expensive.
हम्म Hmm
Then edge banding, जो एजेज होते हैं ना आपके के शटर्स के हो गए, वार्डरोब्स के हो गए, उसका मशीन्स होता है, वो डिप्लॉयड होता है।
हम्म हम्म
मेन तीन मशीन हो गया, बाकी एक होता है आपका जो जो कटिंग मशीन होता है, सीएनसी कट मशीन बोलते हैं, वो सारे होते हैं इसमें।
हम्म क्वालिटी किसमें ज़्यादा होती है, मैनुअल काम में या मैकेनिज्म में?
मैकेनिक्स, मैकेनिज्म में
मैकेनिज्म में क्वालिटी ज़्यादा इंश्योर हो पाती है।
क्वालिटी ज़्यादा इंश्योर हो पाती है।
तो बेसिकली आप कहना चाह रहे हैं कि ये जो अर्बन एरियाज में इंटीरियर डिज़ाइनिंग के लिए जितनी भी चीज़ें रिक्वायरमेंट होती हैं उसको आप एक मैकेनिज्म की मदद से मशीन, ऑटोमेटेड मशीन वर्क्स में ट्रांसमिट कर दे रहे हो, जिसकी वजह से क्वालिटी ज़्यादा बेहतर इंश्योर हो पा रही है।
हम्म। हाँ। हम्म। या राइट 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 राइट।
अगर हम बात करें क्रांति की, तो कैसे क्रांति आएगी इस इंटीरियर डिज़ाइनिंग के फील्ड में? नॉर्मली तो हम लोग देखते हैं कि इंटीरियर डिज़ाइनिंग के फील्ड में वैसे ही काम चल रहा है एज यूजुअल, जैसे चलते आ रहा है एक सेट प्रोफॉर्मा में।
हम्म हम्म हम्म
आपने कुछ अलग बताया, कैसे चेंज पॉसिबल है, कैसे क्रांति या चेंजेस पॉसिबल है इस फील्ड में?
हम्म। इस फील्ड में क्रांति पॉसिबिलिटी इसलिए भी होता है कि मतलब कि क्या बोलते हैं आपका, आ, आज की डेट में लाइफस्टाइल बहुत चेंज हो गया है। मतलब जैसे कपड़े पहनना हो गया ना, घर के लोग भी चाहते हैं अच्छा इंटीरियर कर रहे हैं, लाइफस्टाइल अच्छा जीना चाहते हैं लोग।
हम्म हम्म हम्म
उसमें क्या होता है, बहुत जगह बजट कंस्ट्रेंट हो जाता है, तो हम लोग बजट कंस्ट्रेंट होता है, तो ये इशूज बहुत जगह होता है।
बजट कंस्ट्रेंट हो जाते हैं। हम्म
तो हम लोग एक सर्विसेज भी है, ई एम आई भी, ई एम आई भी हम लोग ऑफर कर रहे हैं, ई एम आई भी ऑफर कर रहे हैं, अब interior designing on E M I, in on E M I in both the cities also.
ओके, interior designing on EMI, okay.
तो लिमिटेड जितने शहर में हम लोग काम, इंदौर, पटना, रांची एंड गुवाहाटी।
कौन कौन से शहर, सिर्फ लिमिटेड शहर या सारे के सारे? हम्म हम्म तो सारी में ईएमआई फैसिलिटी आपकी अवेलेबल है?
E M I फैसिलिटी हम लोग अवेल करवा रहे हैं सारे क्लाइंट्स के लिए, ताकि वो एक होता है ना ई एम आई बेसिस पे भी पाँच साल दस साल के लिए अपना सर्विसेज ले सकते हैं, इंटीरियर करवा सकते हैं।
ओके।
सेकंड क्या होता है, बजट। बजट क्या होता है कि आप if you go for like branded very big brand companies और some expert interior designers, they will charge like two to two times, two to three times whatever amount required.
hmm hmm हम्म
तो उसमें प्रॉब्लम है कि बजट तो होते नहीं हर किसी पास, एक करोड़ का सत्तर लाख का फ्लैट ले लिया तो उतना का बजट नहीं है कि काम करवाए, तीस चालीस लाख और लगाए उसमें।
हम्म
They have very limited budget.
हम्म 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 हाँ हाँ,
घर भी बहुत लोग ई एम आई पे लिए होते हैं कि ई एम आई पे पर मंथ के ई एम आई कट रहा है, उसके बाद भी हम उतना बड़ा अमाउंट लगाए तो बहुत सोचना पड़ता है।
बहुत सोचना पड़ता है, स्पेशली फॉर जॉब पर्सन्स।
तो हाँ, जॉब पर्सन के लिए तो वो हम लोग चाह रहे हैं कि उस कम से, और मटेरियल से क्या होता है, एश्योरेंस चाहते हैं।
हम्म
इवन टर्माइट्स का प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा घर में होता है आपका, हाँ, तो टर्माइट्स को सिक्योर, अब जनरली आप किसी भी चीज़ काम लो कॉस्ट में काम करवाएगा ना तो आपका टर्माइट्स इशू आ सकते हैं घर में, सब जगह आपका वार्डरोब्स हो गए, किचन हो गए, आपके इशूज क्रिएट करेंगे।
टर्माइट्स। हम्म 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 हम्म
तो हम लोग उसको एश्योर करने के लिए हाई क्वालिटी मटेरियल्स यूज कर रहे हैं जो कि स्पेशलाइज पोर्शन में लगाया जाता है, हर जगह लगा नहीं सकते हैं, ताकि आप उस चीज़ को एश्योर कर पाए कि टर्माइट्स नहीं लगे आपको।
हम्म हम्म
That's our like our we have done research on it, our company have done termites free.
मतलब termites free मटेरियल्स आप यूज कर रहे हो कि वो सालों साल तक टर्माइट्स नहीं लगेंगी।
हाँ, मटर हाँ हाँ हाँ, टर्माइट्स फ्री मटेरियल हम लोग यूज कर, और भी कंपनी यूज करती है, बट उसके प्राइसेस टू टाइम्स होते हैं कंपेयर टू अस।
हम्म हम्म
हम लोग उसी जगह यूज करते हैं जहाँ पर उसका रिक्वायरमेंट है, ताकि वो हमारा एक कोर कोर कॉन्सेप्ट बोल सकते हैं बजट को कम करने का।
बालकृष्ण जी, अगर हम बात करें तो और भी बहुत सारी बिग कंपनीज हैं, बिग जायंट कंपनीज हैं, जैसे आपके गोदरेज हो गई, आपकी कुचीना हो गई, तो वो सारे भी सेम इंटीरियर डिज़ाइनिंग की सर्विसेज ऑफर कर रही हैं।
हम्म हम्म हम्म
तो उन कंपनीज को देखते हुए आप कैसे कंपटीशन को मीट कर पा रहे हो, क्योंकि बहुत सारे कस्टमर्स होंगे जो ब्रांड ओरिएंटेड होंगे, तो कैसे उस फील्ड में आप कंपटीशन को मीट कर पा रहे हो?
they have they have they are three time three times three times pricing, मतलब थ्री टाइम्स कॉस्टली हमारे से मतलब वो।
पर इसमें एक ये भी चीज़ होती है कि जिन लोगों के पास पैसे बहुत ज़्यादा है, they will still prefer कि हम उन उसी ब्रांड पे जाएं जिस ब्रांड पे हम बिलीव करते आ रहे हैं। तो इस कंपटीशन को आप कैसे तोड़ोगे?
एक्चुअली दो चीज़ें तो, एक तो वो
क्या प्लानिंग है इस कंपटीशन के फील्ड को लेकर?
कंपटीशन हमारे में उनके कंपटीशन एक प्राइसिंग फैक्टर ज़बरदस्त कंपटीशन होता है। प्राइसिंग बहुत लोग पास नहीं होते, हम लोग पास प्रोफेशनल प्रोफेशनल लोग भी हैं, बजट भी कम है, they they are our target customers. और then pricing is big factor with the quality assurance and warranty. We also give warranty on the product, our product also.
मतलब compete करने के लिए जो आपने ये वारंटी रखा है, ये कितने सालों तक की है या कितने?
Warranty है और बट टेन ईयर्स, टेन ईयर्स, हाँ।
टेन इयर्स। तो टेन इयर्स में क्या हो सकता है जिसके लिए आप वारंटी देते हैं?
कुछ हमारे टर्म्स कंडीशन है, हर चीज़ पे प्रोडक्ट पे डिफाइंड है, अलग अलग प्रोडक्ट पे डिफाइन किया हुआ है।
हम्म, जैसे कि?
कुछ जैसे आप मतलब चैनल्स पे आपका हो गया, आपका बास्केट्स पे हो गया, टेन ईयर्स का वारंटी आपका हो गया। कुछ प्रोडक्ट लगता है जहाँ पे वाटर जोन ज़्यादा है, वहाँ हम लोग स्पेशलाइज मटेरियल यूज़ करते हैं, उस जिससे आपका सिंक एरिया हो गया, कुछ किचन में हो गया आपका, या वॉश बेसिन बाथरूम हो गया जहाँ पानी बहुत ज़्यादा होता है, we are giving warranty on ten years और लाइक प्रोडक्ट्स।
हम्म, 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 हम्म। मतलब कोई भी चीज़ अगर खराब होती है आपके इंटीरियर डिजाइन में तो आप उसको फ्री ऑफ कॉस्ट रिप्लेस करते हो विद इन टेन इयर्स।
हाँ हाँ रिप्लेस हाँ रिप्लेस करते हैं, यस।
ओके, अगर हम बात करें startupecosystem की, तो startupecosystem को आप इतनी सारी स्टार्टअप्स के बीच कैसे देखते हैं startupecosystem को, और क्या ऐसा चीज़ है कि आपको लगता है कि एक startup बेहतर विकल्प है जो कि सोसाइटी को अपनाना चाहिए?
startupecosystem मतलब इंडिया में बहुत ग्रोइंग, फास्टेस्ट ग्रोइंग थिंग्स लगता है, अभी तो दिख रहा है हर जगह लोग स्टार्टअप्स कर रहे हैं, पर बहुत चैलेंजेस भी हैं, बहुत पेशेंस चाहिए होता है, परसिस्टेंट लगे रहना पड़ता है आपको, रिजल्ट्स दिखेंगे नहीं। बहुत लोग क्विक रिजल्ट्स के कारण वो मार्केट सस्टेन नहीं कर पाते, क्विट क्विट कर देते हैं। और ये हंगर होता है basically, it's hunger inside you, वो आपको बड़ा करता है, आपको सोचने में मजबूर करता है कि और इसमें अच्छा क्या कर सकते हैं।
हम्म, हम्म,
बहुत लोग होते हैं कि जो क्विट करके नहीं है, just go for some other way. तो ये आपका इनोवेशन जो भी होते हैं ना, दैट्स डिजायर इनसाइड यू, हमको ये करना ही करना है एनी how, बड़ा करने की आपका सोच होनी चाहिए, प्लस वो डिजायर वो आपके फिर वो ब्रेन को एक्टिव करती है, उस पार्ट को, कि आप इसको इनोवेट कैसे कर सकते हो, मार्केट में कम्पीट कैसे करोगे।
हम्म, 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 हम्म।
बहुत सारी कंपनीज आ रही हैं, बहुत सारी कंपनी आएंगी भी, बट वो माइंडसेट बहुत मैटर करेगा इस चीज़ को कैप्चर करने का। माइंडसेट नहीं है तो फिर देयर डिफिकल्ट, डिफिकल्टी। कोई ऐसे भी startup हर लोग नहीं कर सकते जो मतलब क्या बोला आपको कि जस्ट करना है, मुझे जॉब नहीं करनी है, नाइन टू सिक्स जॉब नहीं करनी। बहुत होता है ना आपको यूट्यूब पे आपको फोटोज दिख जाएंगे, कोटेशन दिख जाते हैं, उसको देख के लोग इंटर कर जाते हैं, पर वो लोग लॉन्ग टाइम सस्टेन नहीं कर पाते हैं, उनको माइंडसेट नहीं होता है। बट लगता है कि नो, startup में लगता है बहुत कम काम करना पड़ता है और बहुत ही कंफर्टेबल में अपना बिजनेस रहेगा, विल अर्न। बट ऐसा नहीं है, आपको morning six to night twelve o'clock तक एक्टिव रहना पड़ेगा बिजनेस में। Since seven years I am active that much time, even रात में नींद भी नहीं आती, वो रात में काम करना पड़ता है।
आपकी अपनी startup को आपने सस्टेनेबल कैसे बनाकर रखा हुआ है? एज आपने कहा कि बहुत सारे स्टार्टअप्स होते हैं जो प्रेशराइज होकर छोड़ देते हैं, क्विट कर देते हैं, आपने अपने मॉड्यूल को सस्टेनेबल बनाने के लिए क्या स्ट्रैटेजी अपनाई है?
हाँ बिल्कुल बिल्कुल। सस्टेनेबल लो कॉस्ट मतलब एम्प्लॉयज, मतलब in the sense of lesser employees, ज़्यादा एम्प्लॉयज पेरोल पे नहीं रखे हम लोगों ने, बहुत कंसल्टेंट में रखे हुए हैं काम जो डील जो हो सकते हैं आपके।
हम्म, हम्म,
सेकेंड है कि ऑफिसेस का स्पेस थोड़ा हम लोगों को छोटे रखे ताकि ज़्यादा एक्सीड नहीं करें हमारा बजट या मतलब पर मंथ का वो कॉस्ट हो गया।
हम्म, हम्म,
देन
रेंटेड बेसिस चल रहा है।
रेंट बेसिस रेंटेड बेसिस हाँ ज़्यादा उस पर नहीं जाते कि परचेज करके चीज़ रखें।
ओके। हम्म।
तो सस्टेन करने का एक मॉडल ये है हमारे पास इसका।
मटेरियल्स को कैसे स्टोर करते हैं? वेयर वेयर हाउस में या फिर जस्ट जैसे ऑर्डर होता है मंगा लेते हैं?
Materials materials we have a tie we have a tie with the vendors.
हम्म।
As per requirement we just forward to them we get the materials.
हम्म। Okay, तो वेयर हाउस का भी खर्च चला जा रहा है, बच जा रहा है।
Warehouses का रिक्वायरमेंट अभी नहीं उसमें चला जा रहा है। हाँ जब मशीन्स होंगे अपने सेटअप होंगे तो अपने वेयर हाउसेस होंगे उसमें कोई दिक्कत नहीं हमारे पास। जब हो, हो सकता है।
ओके, तो बेसिकली आपका जो startup है वो डिमांड और सप्लाई पे रन कर रहा है और एक छोटा सा एस्टैब्लिशमेंट आप कहीं भी रख सकते हो एक ऑफिस टाइप में।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल हाँ। हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
अगर हम बात करें, अभी आपने स्टार्टअप्स को लेकर इतनी चीज़ें बताई, कोई पर्सन जो नया startup करता है उसको लेकर, उसके माइंडसेट को लेकर आपने इतनी चीज़ें बताई, तो अगर हम आपसे पूछे, आपसे जानना चाहें कि कोई भी एक ऐसा नया पर्सन, हो सकता है कि कॉलेज से जस्ट अभी पढ़कर निकला हो, हो सकता है जॉब छोड़कर निकला हो, वो अगर अपना startup शुरू करना चाह रहा है या किसी इनोवेटिव आइडिया को लेकर एक startup इनिशिएट करना चाह रहा है, तो किन बातों का ध्यान उसको रखना चाहिए या क्या उसके लिए किस किस चीज़ों का ध्यान उसको रखना चाहिए, कैसे जाना चाहिए?
इसमें जो startup करना चाह रहे हैं उनको कम बेसिकली एक माइंडसेट तो ज़रूरी है कि डिफ़िकल्टीज आएंगी तो छोड़ना नहीं है।
हम्म।
जो कॉन्सेप्ट है planning mainly ideas may not matter execution बहुत मैटर करता है इसमें।
हम्म।
आप एग्जीक्यूशन कैसे करते हो? आइडिया बहुत सारे बहुत लोग आइडिया आते हैं एग्जीक्यूशन में फंस जाते हैं।
हम्म।
तो एग्जीक्यूशन डिफिकल्टीज आएंगे तो रह के सीखना लर्निंग लर्निंग एबिलिटी होनी चाहिए बेसिकली कहीं सीख के एग्जीक्यूट करना उस चीज़ों को।
हम्म। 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 हम्म।
दैट मैटर वो परसिस्टेंट वाली माइंडसेट होनी चाहिए, बड़ा करने की माइंडसेट होनी चाहिए। लोगों से कोलैबोरेट करके अच्छा बिहेवियर रख के लोग बात करके तब आप startup अच्छे कर सकते हो। और startup खुद से अकेले नहीं हो पाएगा, टीम चाहिए उसको काम करने के लिए। जब तक बिहेवियर कल्चर अच्छा नहीं रखोगे तो आप आपके साथ लोग कोऑर्डिनेट नहीं कर पाएंगे, आपका आगे बढ़ नहीं पाएगा। और lesser ego matter, ego should you should not have ego कि मैंने ये काम कर दिया, I am that have much ego for that purpose.
हम्म। हम्म।
Ego less, collaborate peoples, build a culture around you, behaviourally good अच्छे रखो लोगों के साथ, तो आप startup अच्छे कर पाओगे।
हम्म। और
और लोग आइडियाज लेस इन आइडियाज को वेलकम करो, नॉलेजेस को वेलकम करो। You must have have ability to do the analysis on ideas, take the ideas from people also, knowledge from people. But आपको डिसाइड करना है कि आप उस आइडियाज को कैसे इंप्लीमेंट करते हो, इस आपका रिक्वायरमेंट है या नहीं है। बहुत लोग आइडियाज देने आ जाएंगे, नॉलेज देने आ जाएंगे, बट आपकी फाइनल डिसीजन होगा, कॉल होगा कि अब मुझे एग्जीक्यूट करना नहीं करना उस चीज़ को। That risk reward analysis you have to do it.
मतलब खुद को एजुकेट करने के साथ साथ आप लोगों के आइडियाज़ भी ले बिफोर स्टार्टिंग एनी startup.
हम्म हम्म हाँ बिल्कुल।
ओके, बालकृष्ण जी, आप हमारे कार्यक्रम में आए और आपने हमारे दर्शकों को इतनी विशेष जानकारियां दी, इसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आभार।
धन्यवाद।
अगले कार्यक्रम में आपसे फिर मुलाकात होगी किसी ऐसे ही नई व्यक्तित्व के साथ। तब तक के लिए हमें और हमारी पूरी टीम को दीजिए इजाजत। नमस्कार, जोहार।
धन्यवाद मैम, धन्यवाद, नमस्कार।